दुनिया में बहाना बनाने वालों की कोई कमी नहीं है चाहे नौकरी से छुटी लेनी हो, स्कूल ना जाना हो, एक्सरसाइस स्किप करने हो या फिर कहीं आने जाने से बचना हो, बहानों के लिस्ट में सबसे उपर और सबसे पॉपिलर बहाना है मेनाक शीव ऐसे आजकल के तनाव भरे लाइफस्टाइल में हैडेक होना आम बात भी है स्ट्रेस नींद पूरी ना होना या फिर गलत वक्त पर खाना पीना कई बार सिरदर्द का कारण बनता है जिसकी वजह से परिशानी बढ़ती है और जोटसना ऐसे में पेन किलर्स कुछ देर के लिए तो राहत देते हैं पर परिशानी जस की तस्बनी रहती है इसलिए हैडेक को जड़ से खत्म करने के लिए आपको इसे पूरे तरीके से समझना होगा गौर से सुनिए अलग अलग किस्म के हैडेक में सिर के अलग अलग हिसों में दर्द होता है इन्हें मेडिकल टाम में हैडेक पॉइंट्स कहते हैं जिनके जरिये ये समझ सकते हैं कि किस किस्म का सिर दर्द है और उसका इलाज क्या है अब देखिए सिर के अगर आधे हिस्से में आपको इस तरफ दर्द हो रहा हो यानि की दाईं और बाईं तरफ अगर आपको ज्यादा दर्द हो रहा हो तो समझेगे कि माईग्रेन या साइनेस की वज़ह से ये दर्द आपको हो सकता है इसके अलावा नींद की कमी और देर तक भूक रहने की वजह से भी इस तरह से आपको half head में दर्द होता है और अगर आपको सिर के सामने के हिस्से यानि की माथे में दर्द महसूस होता है तो इसकी वज़ा viral बुखार और dehydration हो सकता है और वहीं अगर सिर के पिछले हिसे में यानि की इस हिसे में अगर आपको दर्द हो रहा है दर्द गर्दन के muscles में भी अगर तनाब दे रहा है तो बैचने के खराब position के वज़े से ये दर्द हो रहा है आपको इसके लाबा ये pain, hypertension का लक्षन भी हो सकता है ऐसा दिमाग में spinal fluid के low pressure के वज़े से होता है इनसे अलग headache, brain, tumor और stroke का भी लक्षन हो सकता है अगर अचानक तेज सिर दर्द के साथ गर्दन में आपको अगर एटन महसूस हो रही है या शरीर के किसी भी हिस्से में आपको कमज करना बहुत आसान हो जाता है लेकिन इलाज की नौबत आई ही ना उसके लिए क्या करना है वो योगिक और आयूरवेदी कुपाय हम चानेंगे योग गुरू स्वामी राम देव से स्वामी जी बहुत-बहुत स्वागत है बहुत-बहुत प्रणाम और मिनाक्षी जी जी ज किसी को दिल में दर्द है किसी को फेफणों में किसी को लिवर किन्ने में किसी को पेट में घुटनों में जिंदगी में बड़े दर्द है और ये दर्द बड़ा बेदर्द है हम दर्द तो केवल योग है यह हम सफर है हम राही है और सिर्शासन ये सिर्दद का सिर्शासन क प्रवेश द्वार पर हमारी ये संदावई ब्रह्मवादिनी योगिनी बेटिया विदूशी बेटिया जो 11 से 21 सास्त्रे इनको कंठस्त है और 11 विश्व की भाषाओं में इनको निशनात बना रहे हैं हिंदी, संस्केद, स्पैनिस, जर्मनी, फ्रेंच, इटालियन, रसियन, कॉरियन, मेंडरिन, चाइनिज, जैपनीज, क्या बात है तो देखो, ये शीर्शासन और शीर्शासन एक दो मिनट जो कर लेंगे उनको वेरी तरह कभी जिन्दगी में सिर्दर्द नहीं होगा करण पीज़ूदे यह आपस में बैशूंन से सिर्दार्द सावाजी कई औरतिक राजनेतिक सबस्वाइव नारीवे नियु वाली जोरदारै करेगे और इदर पुस्ती भी जोरदार वह रही है यह भी जो करने जो तो तो सिर्दर्द कभी हो गाई नहीं फिर ये सीर्षासन के बाद ये सर्वांगासन ये सिर्दर्द के लिए परमोशद है सुवह उठ करके एक जमच गाय का घी खाने ब्रामी घृतिया सो खाने है या मकान काले बिश्री के साथ या बादा मकरोड रात को गोगो करके सुवह घोट करके पीस करके खाले हाँ ये बहुत अच्छी चीजे हैं और बादा प्रोगन नाक में डाले बादा प्रोगन दूद में डाल करके पीने नाक में बादा प्रोकर डालना दूद में डाल करके पीना, बादा में भीखो करके पीना, जड़ों को ये तो बहुत ही जबरदास्ता है, बेदावटी, मेमोरी, गृट्टो, खैर, अबेगा तो प्रेंड के समसे अच्छे टोनिक हो उतसे, देखो एक होता है, कफच सिर्दा एक वाताज, एक पिताज, पित बढ़ा हुआ है, उससे सिर्दार तो दूखी कर ले, कब बढ़ा हुए तो नस्य कर ले, और वात बढ़ा हुए है तो निरगुंदी का रसनाक में डाल, ये दो अप्यासों सिर्दात के लिए पहले बताए, ये सरवांगासन, हलासन और चक् कर आसर करो, एक साथ, हाँ, हाँ, इसमें प्रतीक्षा मत करो, ऐसे क्या बात है भई, अब ये देखते ही बनती है शोभा, ए चोटे बच्चे, हाँ, करो पुस्ती, आप देखते हैं, ये तो अड़ेबल जोर से पठकते हैं, ऐसे नहीं, पूरा तरीके से, हाँ, स्वामी च जब में headache pointers के जरीए, ये पता चलता है कि दर्द किस वज़े से हो रहा है, जैसे migraine का दर्द, सिर के दाई तरफ या फिर बाई तरफ होता है, सिर के अगर पीछे दर्द हो रहा है, तो यानि hypertension वज़े हो सकती है, माथे में दर्द बुखार की वज़े से भी हो सकता है, क्या इन headache points को समझ कर उपचार में आसानी हो जाती है, क्या क्या किया जा सकता है, योग एक बार सूरे नमस्कार के साथ दमदार हो जाए संगीत के दुनों के भी आवास सुनाई दे है स्वामी जी समस्कार को ग्षय दूगा हो जैसे राम की पैड़ी हर्की पूडी है न ये ग्यान की पैड़ी है या गुरू की पैड़ी गुर्कुल पैड़ी है गुर्कुल पैड़ी बूरी थिल कुछ को, हम् एंसाथ बूरूरू एक्सातॉ सबसक्ताऊ है। सबखे पिंदे को, सबस्केट देखिलard मत्ती मतर अगďा मत्सों यह थो अजया भी तीन पांच साल के छोटे छोटे चोटे चुन नो मुननो एक यह दो ऐसे एक अल्मिवानी बेटी करो यह करो यह दो बहुत फ्लेक्सिबॉल है ऐसे यह दो रहा है और यह दो अब्यांस एक तो यह मिश्धंड पावर योग भी हो जा है जो शोवाट करके ब जातों बच्चे दोड़ भी लगा रहा है और स्केटिंग योगा भी हो रहा है इदर मेरे दाई और पाई और और एक तुछ तुछ इन दूसरा यह यह दो आनवाना तन्डा से यह ऐसे यह मैं तो अपना सो शो करके आया हूं फिल कर रहा हूं दुबारा से एसे और यह थे कर यह gust Pas Normal हो जाएगा पचीश करके कटी यह भार चारवार तुसो बार हो जाएगा और प्रasisow कि तो उनसे भुजग असन करते हैं तरहां तरहां ऐसा पच्छे जाओा लट जाओ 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 लटाओ बजंग आसे तो वार वार गाँ टो टी फॉर फ़ई टॉद्सी का यह जो है से कर लें है मिनाकशी जी मेलता है यह उनके जिंदकी मेए कोई रोग शोख दुख कहा सिरधर्द है तो आप जो कह रहे हैं तो एक बार तो सुबसुए काना ज़रूरी है सिर्वेदर्द के लिए भुजंगा असन मकरासन सलभासन बरकटासन बड़े अच्छे शिर्शासन पहले बता दिया को पकार से शिर भेदर्द हो तो गिलोई घ्रना सब भडी हिओ फीव ग्रिट टाइफाइट चरो टाइफो घ्रिट भुखार से सिर्मे अथे कान सी शिर में दर्द हो जाता है तो खत्थकान उतारने के लिए अश्वगंधा और गिलोई बैस्ट अब अवसे तुम जुर्णासव क्वास भी देते हैं उसे भी बुखार उतर जाता है इसलिए क्योंकि कई कारणों से बुखार चड़ता तो एक तो बुखार के कंट से तो सिरदर्द होता एक वर ठंडा कपड़ा लपेट दे शरीर के पांस मिनेट लपेट करके और फिर कंबल उड़ा दे उसको और ग्यारा तुलसी के पत्ते तीन से पांच काली मिर्च और तीन से पांच लोग उबाल करके उसमें अच्छे से उबाल के थोड़ा सेंदा नमक डाल के पिला दे यह मैंने हजारों लाखों लोगों पर आजमाया हुआ है यह काढ़ा पीते कंबल उड़ा दे पसीन आएगा भुखार उतर जाएगा सिरदर्द भी ठीक हो जाएगा तो यह बुखारवारी सिरदर्द के बात हुए फिर नेदपुरी नहीं उससे भी सिरदर्द हो जाता है इसके लिए मेधावटी या श्रीपोम खाया करे इसके लिए मखाना पोस्ट दाना इसकी खीर खाया करे और गर्मी बहाता है तो तो प्याज का प्रियोग किया करे नेद अच तो जने ऋगड़ियों का पानी फिलाते हैं। 40 शीशम, विएल, पिपल, शीशम, बेल, पेपल के पतों का रश्मी लाधें। इसली बढ़ने सर्दरद पर पर पपफ बढ़ने से हैं। स्वासारी प्रोन को को भूझा सब कॉप जमा हो जाते हैं ये जि तेम्पल है नि खोपड़ी और हूपा धायाक सिट्रे शुर माः वे耕त करasis कंटॉ सम्य कट्येड और ह मेक उपने काण ठाई समय खाते जिशाट में पैसे घोटेदों घरइधा करता घो ए तो किसी भी कारण से सिर्मेदर्द हो रहा है निर्भार रहे थोड़ा सा थोड़ा पानी पूरा पीए थोड़ा सा स्वासों पर ध्यान कर लिया करें जितना होसे के गैजेट से मोबाइल से दूरी बना के रखें जो बहुत जादा खुश्बू वाली चीजे प्रयों करते उस अलग अलग कारणों की वजह से जो सिर्दर्द होता है उससे निवारेंट भी आपने बताए और सबसे बड़ी बात योगा अभ्यास जरूर करना है वो फिर सिर्दर्द देगा ही नहीं आगे स्वामी जी सिर्के कभी बाएं हिस्से में दर्द होता है कभी दाईं तरफ दर्द होने लगता है और अकसर ये माइग्रेन का दर्द होता है और आजकल तो माइग्रेन बहुत कॉमन हो गया है बड़े तो छोड़िये छोटी छोटे बच्चे माइग्रेन की शिकायत कर रहे अब स्वामी जी इसके लिए modern lifestyle कितना जिम्मिदार है क्या-क्या बदलाव करने की जरूरत है और ये जो आधे हिस्से में सरदर्ध होता है माइग्रेन का दर्ध अचानक से उठता है उसको दूर करने का उपाय क्या है को instant तरीका भी है कि इस से लिए का अनुलोंं बिलोंं करें ना यहां पर यह तो instant योगा हो गया अनुलों मिलों ब्रहां रीध 그wart जिस और जिन से वहन पायों कछिन करले ना indeed यह जह यहां से यह यह ढब से के उपर से यह यहां से दबाएं थाड़ यहां से दबाएं ऐसे एक गर्दन के पीछे पॉइंटे यह भी दबाएं हाथों में भी पॉइंट बताते हैं तो अनुलोम मिलोम भामरी उद्गीत डिवेधारा सूंघले एकदम सी सिर्दाद अच्छा हो जाता है यह मोती चुटकी भर और गोधन्ती भस्म यह इंस्टेंट इलाज है पेंकिलर की जुर्दने पेंकिलर और ब्रूफेन और पता नहीं क्या-क्या यह पेंकिलर अस्टिराइड बायलोजिकल सिंथैटिक दवाओं का जहर से निर्में जिश्में डालते रहते हैं यह सबसे बड़ी तो यह मरकटासन यह भी सिर्दर्द के लिए वड़ा अच्छा कमरदर्द के लिए तो है क्योंकि जो भी सेंट्रल नर्वस सिस्टम परेफ्यान नर्वस सिस्टम पूरी स्पाइनल कोड के 33 के 33 वर्टिब्रा जो हर हमारे 33 करोड जो नाडिया बहतर कोड़ों बहतर लाख दसजार दोस्तों एक नाडिया उसमें भी 33 करोड उसमें भी टीन और तीन में एक लीड़ा पिंगला सुसुमना वह इससे अच्छी हो जाती है इसलिए मरकटासन यह खाली कमरदर्द की सिमित नहीं है तो इंस्टेंट इलाज में मोति पिष्ट अनुलों मिलों ब्रहामरी उद्गीत बता दिया और मन पर नियंत्रण यह बहुत बड़ा तत्व है आत्मसयम योग सासों पर मन को टिकाएं प्रसन्नता और अपने आपको उभारने की कला आनी चाहिए किसी भी रोग से दुख से दर्द से पीड़ा से अपने आपको तुर जोगी मानना बंद करें दुखी दरीत्र मानना बंद करें मैं कल भी कह रहा था वोट देते समय यह शिक्षा की यह चिकित्सा की वैचारी का सांस्कृतिक आर्थिक पराधिनता रोगों नशों की गुलामी खाने पीनी की चीजों की जो गुलामी अदासता इससे बाहर निक यह चालना पड़ेगा है चलो बच्चो तुमने बहुत अभ्यास कीए चलो बच्चो आभी बैठो अब अनुलूम मिलूम करो बैठो यह जां और बैठ करके अनुलूम मिलूम के दो अनुने खूब जूडों कराटों कुम खूब करतें कर दो करतें जाओं कि ऋर्वन nay नब फ्रॉस्के भ्रस्टेश है गे लांएग ये Contra the Land, entitleati अब माइक देखे हम साउंड देखे हं मैं परहते हम सक्रिप्ट भी एक हम बोले भी सब भी हम को हम पड़ता है कि अग स्वामी जाब बन मैन आर्मी है तो अच्छा कुछ लोगों और बहुत वह काम का बोज इतना उसी सी सिरदर्द हो जाता है वैदि काम से सिरबोज होना होता तो अभी तक तो सावी रामदेव का सिरफट जाना चाहिए था लोग अपने परिवार का बोज उससुगों नहीं समा सानसार का बोज अपने उपर ले रखा है लेकिन इस भी जी काम का बोज है तो सिरदर्द होता है और काम ना हो तब तो और बड़ा सिर्दार दोता है स्वामी जी माइग्रेन के मरीजों के हम बात कर लेते हैं माइग्रेन के मरीजों को ना एसी में चैन मिलता है ना गर्मी में सुकून मिलता है बढ़ती गर्मी और तेज धूप में अगर माइग्रेन के मरीजों को काम के लि कि कई लोग तो यह शिकायत करते है कि फूई गिड़नी की आभाफ तक एफ़ लगता है जब से कानूं में नगारे बजा देए हो हाँ तो इसलिए सैयम उर्वक जियो कि देखो हम यह नेचुरल एयर में रहते हैं इतना सुन्दर गुर्कुल बनाया है लेकर मैंने एसी नहीं लगाया बारा बारा फिट की 15-15 फिट की छते हैं उचाई पाद उची छत बनाई वायू का आगवन उसका निकास प्रवेश ठीक से रखा तो हम निसर्ग के प्रकृति के साथ जीना सीखे न हो क्या गया आदमी एसी में कूलर में थोड़ा वो पंखे तक मैंने अलव किया है यह जो सब जितना हम प्रकृति से दूर जाते जा रहे मैं कहता हूँ योग अध्यात्म सनातन संस्कृति ही हमारी मूल प्रकृति है अब इससे दूर जाते जाने और विकृति आती जा नहीं है तो चलो बच्चो अब देखो गोमुखासन करो सब बच्चे गोमुखासन करो और मंडुखासन से लेकर कि गोमुखासन और जो पहलवान हो यह दो पहलवान और आ गए हमारे यह तो पुछ जादा ही तगड़े आ गए पहलवानों की गुरू भी आ गई है हुआ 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 है तो लेकिन यह बच्चे इतने वजबूत है घर पे इसे मत करना कभी तुम फर्स पर ऐसे ही बेट विचाके करो और कबर टूट जाए तो इसके लिए पहले प्रक्टिस जरूरी है तो यह सर्दी यह गर्मी जरासी अनुकूलता अनुकूल डूट जरासी कृट इमान अप्मान, सधकार, तरशकार, अनाधर, अनाधर, यह अनुकूल वेदियम् मचख, फ्रतिकुल वेदियम् दुख वं जिए इसी में आदमें पिछा जा रहा है इसलिए योग कहते हैं आपका बड़ा प्रियशा दैर मिनाख से जी गि कल तो काफी डोग वोटिंग करते समय ब्योहस हो गए इस बार बड़ा प्रचार किया गए था कि जहां चुनाओ होगा वहां पानी मिलेगा पीने का वहां फैस्टीड मिलेगा फिर वहां बैटरे के लिए भी जिगे मिलेगी लेकर थोड़ी देर लाइन में खड़े वे और व अब इसको जेना तो पड़ेगा जो योग करेगा वो सारे युद्धों में विजय होगा मेरी वहन जो स्वामी जी एक रिसर्च कहती है कि महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले हैडिक ज्यादा होता है और ज्यादा देर तक रहता है जिसकी एक वज़ा हामोन्स का इंबै कि वेलन्स के लिए एक तो अनुलोम करना है और जो बच्चे ऐसे कठीक टिनाहसन करेंगे करो बेतियों। और आईसे जो कुस्ती कर लेंगे अब जो ये कुस्ती करेंगे कठी नासन करेंगे ओ छोटे छोटे बच्चे भी अब तो ट्रेंड हो गए तो देखो जिनसे जितना बन पाए ऐसे अनुलोम मिलो या हार्मोनल इंबैरेंस करें सुब उठ करके कुस्ती करो दोड लगा सुब उठ करके कर सके अब अब अलग अब चैलेंज ले और गेम तो सभी अच्ये बुष्टी से लेके, कबड़ी से लेके, फूटबोल बोली बोल से लेके बच्चों को आजकल खेनने का ग्राउंड ही ने मिलता हमने तो यहां जह है लोगों को दो एकड़ का ग राउन मिलता जो मन्नेता के लिए जरूरी होता है हमने तो पूरा दस-वीस एकड़ का गॉर्ण साथ में रखा हुआए बच्चों को खेलने के लिए जो खेलेंगे कोदेंगे हसेंगे मुस्कुराएंगे और जिन्दगी को आजादी के साथ दियेगे जिन्दगिया घुट गई है चार दुमारी ओमें तो ऐसे पवन मुक्तासन उत्तान पादासन नोकासन ये तो नित्य की दिनचरिया है ही हमारी और जो कर सके तो बेटियों की तरह चलो बेटियों गृष्षिकासन करो वंदपवन भहरा है बड़ा आनन्द हो रहा है आनन्द स्रोत भहरा प्रतु उदास है तो देखो हार्मोरेल इंबैलेंस के लिए जो आमने प्रारम में ही करवाया था सीर्शासन सर्वांगासन अनुलों मिलों ओंकार गायत्री ध्यान और जैसे हमारी बेटिया यहां शिवस्तुति के साथ दुर्गा भगवती की स्थूति के सुरू के साथ लित्ते कर रही है जो मिनाक्षी जी की तरह डांस जिनको आता है और वह भी सास्त्रीय संगीत सास्त्रीय नित्ते है भरतनाट्यम जे खुचि पूडियाद ही यह जो विदेसी गाने और विदेसी डांस देखा के तो हमको सिर में दर्द हो जाता है करके तो क्या होगा है तो हमारा सनातर तर्ष साथ्विक, संगीत और जीवन यह जोरड़ा रह Vera स्वामी जी कई बरसी दर्द इतना बढ़ जाता है अलग-अलग कारणों से जो सिरदर्ध होता है, कई बर वो इतना बढ़ जाता है कि बढ़दाश के बाहर होने लगता है और इसलिए लोग पैन किलर्ज लेते हैं और ये पैन किलर्ज काफी नुकसान दायक है स्टडी के मुताबिक लगातार पेन किलर लेने से डिप्रेशन बढ़ता है, स्ट्रेस बढ़ता है, ऐसे में पेन होने पर आयूरवेद में क्या किसी तरहा का कोई इंस्टिंट रिलीफ का उपाय है जिसे अपना कर इस दर्द को तुरंद भगाया जा सके? तो वापस बता रहा हूँ, आयूरवेद में इंस्टेट बेरिफिट के लिए बहुत सी चीज है, तो चलो बेटी ओ भाये तुमने करो लास्ट एक राउंड कुस्ति का, हाँ, ए मजबूत मजबूत बच्चे हैं, हाँ, बड़े इनको देख करके ही आनद होता है, हाँ, लास्ट राउंड चल रहा हाँ, अब ऐसे, जह है, बैठ जाओ अब, अनुलोम बिलोम करो, बटर फ्लाइ करो, तो इंस्टेंट बेनिफिट, किसी को, इंस्टेंट बेनिफिट जैसे मोती पिष्टी गोदंती सिरिदर्द के लिए मने बताया था, दिवेधारा सोंग करने के लिए बताया था, इंस्टेंट बेनिफिट पित्त से है, तो वमन, कफ से है, तो नस से है, और वाद से है, तो नुर्गुंड ये मैंने हजारों लोगों पर प्रयोग किया है, और ऐसे जो, किवल सिर्दर्द के लिए ही नहीं, किसी को दस्त लग जाए, तो इंस्ट बेनिफिट के लिए सुद्धी छोड़, किसी को बहुत घंकर पाहिल सो, तो अलोवेरा, अलोवेरा, वीट अग्रास, शीशम पीपल पे, एक दम से ब्लेडिंग रुख जाएगा, इसमें थोड़ा सा, एक चुटकी भर कहरवा, और एक चुटकी भर नाके सा, तो इंस्टे बेनिफिट गैस में, मेथी, सोट, सिंधानवा, या गैस है, पीट दर्द में, इंस्टेंट बेनिफिट, हाट के लिए तो रद्यामरित, कार्डियोगरित, परमोश दिया है, लोग जाए हाट के लिए अलग प्रकार की दवाई खीसे में डालके गुमते रहते हैं, तो हमा यहाँ पर, सस्टेनेबल, इंटीग्रीट, एंड सस्टेनेबल ट्रीटमेंट, यह बड़ी चीज है, ने तो दुनिया ख्षणित वाग, ख्षणिक वाद में जी रही है, एक ख्षण का सुख, जिंदगी बरका तुक, एक ख्षण की खुश्या, जिंदगी बरका गम, तो इससे हमें मुक्त होना है, तो फिर यह यो कही रास्ता है, मेरी भेन? स्वामीची, एक और विशय, और ये भी तेज गर्मी से ही जुड़ा हुआ है, तेज गर्मी है, धूल भरी हवा है, साइनस के मरीसों को बड़ी परेशाने हो रही है, साइनस सिर्दर्द ना बन जाए, इसके लिए क्या उपाय करने चाहिए? देखो, गर्मी के लिए तो एक और प्याच, प्याच जो है, इसका जो का सत्तू, या चने का सत्तू, और या जो के घाट की दलिये की राबड़ी, और उसमें सत्तो में, राबड़ी में, या ऐसे सलाद के रूप में, किसी रूप में प्याच का सिवन करे गर्मी ने जोका सिवर्करे गर्मी नहीं लगेगी शीशम के पत्तों का रश मेरे गर्मी नहीं लगेगी अब यह जो साइनस है नहीं यह भी सिर में दर्द करता है इसके लिए स्वासारी ब्रॉनकोम लक्षमिला संजीवनी त्रिकुटू सितुपला दी या घर में ही सोट फिपल काली मिर्च का पाउडर उसको एक ग्राम सहथ के साथ लेगी है या तुलसी हल्दी अधरक का रस थोड़ा शेहथ मिला के लिए सैनस के लिए जलनेती सुत्रनेती तो बहुत अच्छी होती है अनु तेल शणविंदू तेल मा बतारात और नाजुक प पतारलो चिरंदर के विए इंव धिया कंधि ड्रों डिंग फिंगर के टूप पर और यह अंगोटे की टॉप है、、 यह आईम जसे ये छोटे चोटे उपाये जिताने साइनस के लिए अंगोटे के टॉप हुआ है और यह सारह पांट स्वामी जी पेट और सिर दोनों एक दूसरे से सीधे जुड़े होते हैं जिसे इसलिए ग्यास होने पर सिर्दर्ध होता है तो पाचन को दुरुस्त करने के भी उपाय बता दीजिए ताकि अगर किसी को कभी एसिडिटी होती है तो वह एसिडिटी वाली ग्यास सर पर ना चड़े और फिर हैड़ेक ना हूँ कि कि गट से ने करके प्रेंता ठीकाँ अ मंडू का शन्यों को अधिर योग मुत्रासन यह बड़ा जोरदार है है एक शनको ऐसे एक दो मिंट लगातार करना जल्दमाजी लेवाजी थे लेवों ग्रित लेवां अब्रित लेवों ग्रित वाइटल खाले पेट लेवांब्र में आतों में सूजन है तो पुनरनवारिष्ट, भूख नहीं लगती है तो द्राक्षा सव, और लंबे समय से आते कमजोर हैं तो कुमारिया सव, कबजा है तो अबयारिष्ट और कॉलाइटिस, IBS, Irritable Ball Syndrome है, संग्रणी है तो कुटजारिष्ट, ये चीजे लेने पड़ती है जीरा धनिया सूफ, मेथी, अजवाइन, मुलटी, गुलाब का पानी अभी में बता रहा था, और ऐसी डिटी जादा हो तो आवी पत्ती कर्चुन सो ग्रम, दस ग्रम मुक्ता शुक्ती ले ले, बड़ा जबर्दा सलाव उते लेती, गया ऐसा है तो गया ऐसा, ये मंडूक करा सन, योगमुतरा सन और लेड करके पावर मुक्ता सन जो भी थोड़ देर पहले हम करा रहे थी, तो ऐसे ये अभ्यास करेंगे और हाँ, खाने का सिक्टेंश ये रखे, पहले सलाद और कच्चा खाना है, पहले अनार, पपीता, सेव, भगुकोसा, खर्बुजा, तर्ब तो जा जो भी खाना है, कर आप इंटर्वु ले रही थे, बहुत देख रहा था, Sanjay Singh Ji का, बोले मेरे लिए लिखा कि भाई, इनको सब्जी और सलाद एक किलो देना, तो बोले, लो सो ग्राम तो आलू पेल दिया और सो ग्राम तो आप बोल रही थे, आलू से इतना फ्रेम क्यों है, बिलको जीक बाद, ये आलू और बालू बड़े ख़तलनाक है, तो पहले सलाद खाना चाहिए, सलाद से फलों से सब्जियों से पेट बरो, ये आलू पालू फालतों की चीज़े हैं, तो ये सब गड़बड घोटा लाए, तो खेर, ये मंडू कासन जो करेगा, खाने में पहले अनार पपिता सेवा दिखाएगा, सुबह खाली पीट, अनार जो खालेगा, ये प्रियोग में पिछले 20 सानों से कर रहा हूँ, और मेरा पेट एकदम टना टन रहता है, कितना पढ़िया देखाएगा, अच्छा स्वामी जी, अब आपके जैसा अगर पेट किसी को चाहिए, कि पता ही ना चले आते हैं या नहीं है, हम कही बार BMI आपके साथ मिलका टेस्ट कर चुके हैं, तो स्वामी जी, एक बार वरा दंड बैठक मेरे क्या राच ना जोचना ने की है, ना पूजाने की, ना मैंने की, तो स्वामी जी, थोड़ा दंड बैठक हम से करवा लिजे, जिसे कि ना ये सिर्दर्थ हो, ना कभी गैस की कोई द और दंड लगाओ, हाँ, इसी पर आजाओ, आगे, हाँ, और ऐसे, ये सब को लगानी, साधान दंड, ये पहला, और पतंजरी गुरकुलों में अपने बच्चों को पढ़ाओ, चुल बुले, थुल थुले, पिल-पले, रोगी, बीमार, और पढ़लिक करके फिर, स्कूल को ये सब करें, तो यहां पतंजरी गुरकुलम में अपने बच्चों को पढ़ाएं, जैसे मोदी जी की गारेंटी है, ने चला आप पच्चों, ऐसे मने तीन गारेंटी दिये, मोदी जी की गारेंटी तो राज रेतिक भाँ, उनका हिसाब किताब तो उन से लेना, सो प्रिषद सवलमल के आत्मने भरता की गारेंटी और वो प्यक्थित्व चरित्व ने त्रित्व हम खड़ देते हैं बच्चों में, वो विधाय का कारपाली का न्यायवानी का मीडिया में, आर्मी में, जुडीशली में, प्रसासनिक सेवाओं में, चारों तरफ ने त्रित सब्सक्राइब करें अरे बाप रहे रामारे रामाचार दोर्दार तालिवा जाओ अरे बाप रहे लेवल तो इस जनम में आने फिरा स्वामी जी मुझी तो आज पता चला ब्लै बाक फ्लिप मार के भी दंड होते है चला भाई कि अब्लिप यह चला यह जा जो तो है तो अज़ यह जो जो टर्काम है तो इसे तो मारा वे पुरुड़ी ने लेगा ने जाए जनो भाई ज़ो अच्छे वए चोरदार काम है वह तुमारा एगे और चलो व्ला भाई बारत आपकी जोगित जोगित यह तो सब को करने है ऐसे और यहां इतना संदर परिदिश्य है ए चटे चटे बाबू खड़े वजाओ यह ऐसे और यह दो अभ्यास सब को करने है कर दो आज पूरा अनन्द हो गया यह दो आप्यास्तों सभी को करने एक यह ऐसे और एक यह और फिर सिर्ता के लिए चलो अवरिक्षासन करो साब चोटे बाबू बड़े बाबू यह ऐसे तो यह देखो यह यह योग का अईरवेद का स्वदेशी का गौरव भार्ति इसक्षा चिकट्सा गवस्था का सनातन थर्म का आत्म बोद भारत बोद के साथ सनात्र बोद के साथ शिक्षा क्या होती है उसका प्रतिष्ठान है यह वतानजली को लाव कि अध्या है मिनाक्षी जी मनी बन सोसरी है जोस्था जी पूजा जी थाश हम भी छोटे बच्चे होते हैं बहुत बार पोच्छी हूँ स्वामीज जी के आप पहले क्यों नहीं मिले अज़ जब छोटे छोटे हैं अब अब अपने बेटियों मुझे थे देए ना मुझे करना है मिनाक्षी जी और आपके एडवांस बुकिंग कर देता हूं जोसरा जी जी स्वामी जी आज पूरी पूरा पसीना हो गया आज योगा का सूपर साटड़े हो गया स्वामी जी सिर्दर्ट से इंस्टेंट रिलीफ के लिए आज पाक शास्त्र में क्या खास आप हमें सिखाने जा रहे हैं आप उसके तैयारी करें तब तक हम पसीना पहुंचते हैं और दर्शकों को यह बताते हैं कि कल के शो में क्या खास होने जा रहा है खुश रहने से कैसे बढ़ेगी काम करने की केपासिटी, पॉसिटिविटी का क्या है हेल्ट से सीधा कनेक्शन, पांच सीक्रेट मंत्र से रहेंगे हापी, महावियर जयनती पर यौगिक थेरपी तो अगर आप अपने जिन्दगी की परिशानियों को दूर करने के लिए कल सुभे साथ बच का चपन मिनट पर इंडिया टीवी लगाना बिलकुल मत बूरिएगा, हमारे साथ यो करिएगा स्वामी जी आज पाक शाफ्तर भी क्या खास है तो देखो जब ऐसे मेहनत करके और रामा रामा और आगे भी पीछे भी और रामा ये दोनों से लिए इनके भी चाभी लगा के छोड़ दिया अपने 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 इसमें देखो और इसमें देखो आज कल तो ये सफेदा आमा रहा है ये भी जो बिलकुल पीला वाला होता है ना बड़ा मज़ेदार होता है हाँ और इधर इधर मोर चाल चल रहे ये तो करेक्शनी काईब हो गया इसका हाँ और ये आम ये तो ये हापुस और एक गोवा का आम है ये वाला ये तो एक एक आम पांसो से हजार रुपय का विखता है इसमें थोड़ा खजूर ओडालो फिर तो क्या टेस्ट जबरदस्त हो जाता है और पेने वाले तो हमारे पास में जबरदस्त हैं एक जबरदस्त है ये तो चोटे बाबू के लिए और ये आम और इसमें थोड़ा खजूर ओडाल दू पीलो और शुपर फूड है और भाई ये हमारा निपून तो बहुत ही निपून है इसको तो जह जग पिलाना पढ़ेगा इसको तो जग पिलाना पढ़ेगा इसका पि स्वामी जी आप हमें भी दीचे इजासत कल फिर होगी आप से मुलाकात योग का सेशन लगेगा आयूरवेद का सेशन लगेगा बहुत शुक्रिया प्राण स्वामी जी